बॉख कि यह हूं रहा है यहहफThe खोख रह रहा है एक के बादेगे- टीजर ट्रेइलर अनाउंस्मेंट यह वो अरे ब्रहमास्त्र आने वाली है फ्राइडे को उससे पहले इतना खुछ बॉलिवूद यहहफते एकदम जोश में आ गया है ट्रेलर पे ट्रेलर फेक के मारें हम पे तो चलिए आज बात करते हैं चुप के ट्रेलर के बारे में हेलो नमस्ते आदाबर्ज हैं और आप हैं मिनी टॉकीज छोटा बाइच देखते हुए और आज चुप के ट्रेलर के बारे में बात करते हैं जो कल ही आया है भई Being an erstwhile Sunny Deol and current Dhulkar Salman fan मेरे लिए तो ये ट्रेलर एकदम ट्रीट था और तो और श्रेया धन्वंतरी को भी मैं बहुत पसंद करती हूँ especially after scan 1992 and looking at her graph in the movie industry she is doing some amazing roles and लगता है चुप में भी यही हुआ है देखिये चुप का ट्रेलर देखके ऐसा लगता है कि एक serial killer की story है जो movie reviewers और critics को अपना target बनाता है उनको stars देता है वो भी उनके forehead पे Thank God मैंने आज तक कोई star किसी movie को नहीं दिया मैं तो सिर्फ बात करती हूँ movies के बारे में मैं कौन सा critique हूँगा ना पैक अप करें भग लेतें जान बची तो लाग हो पाए अब देखें यह movie मेरा favorite genre है Crime thriller और वो भी murder mystery और वो भी serial killer murder mystery अब इसके trailer में काफी कुछ reveal कर दिया गया है कि दुलकर सल्मान का voice over है as a criminal सो लगता है कि शायद वही है जो serial killer है और एक bereaved artist है जो critics और reviewers से अपना बदला ले रहे हैं references दिये गए है गुरुदद के जिनके passion project कागस के fool को critics और reviewers ने trash कर दिया था और इस वजे से इट टुक अ रियल तोल on his physical and mental health finally leading to his suicide as well इसमें कॉप का रोल सनी दियोल कर रहे है and Shreya Dhanvantri plays as Dhulkar Sarman's love interest and I think there is more to her character also this movie stars Pooja Bhatt so overall इस movie में काफी revealing भी था but intriguing भी था मतलब वो देखकर मुझे ऐसा नहीं लगा कि आप तो मुझे movie की story पता है मैं को देखने जाओ नहीं नहीं intrigue कर दिया है इस movie को specially देखने के लिए और तो और क्या ही बात करें R. Balki has written and directed this movie तो ये बहतरीन तो होने ही वाली है Really looking forward to see Chup in theatres on the 23rd of September Oh wait, this movie is going to release with R. Madhavan's Dhoka also Oh, एक ही दिन में इतना सारा psychological crime thriller Oh, मैं तो पागल हो जाओंग Don't forget to like, share and subscribe to Mini Talkies Until the next dose of entertainment, see ya